को वा गुरुर्यो हे हितोपदेष्टा शिष्यस्तु को यो गुरुभक्त एव। को दीर्घरोगो भव है साधो किम औषधं तस्य विचार एव। आदि शंकराचार्य जी कहते हैं, गुरु कौन है? गुरु वो नहीं जो तुम्हें आध्यात्मिक ज्ञान दे, गुरु केवल वो नहीं जो धर्म का ज्ञान दे, गुरु केवल वो नहीं जो गेरुए वस्त्र धारण करे। अरे गुरु तो वो है जो तुम्हारे हित की बात करे, तुम्हें हित का उपदेश करे। और शिष्य कौन है? शिष्य वही है जिसे अपने गुरु की बातों पर अटूट श्रद्धा है। फिर पूछते हैं कि इस संसार में सबसे बड़ा रोग, सबसे बड़ी बीमारी क्या है? हे साधु, बार बार जन्म लेना। और उसकी औषधि क्या है? भगवान के नाम का सुमिरन करना, केवल वो ही उसकी औषधि है। आज हम सब बात करने वाले हैं गुरु ग्रह के मार्गी होने पर। वक्री हुए थे तो मैंने आपको बताया कि आपकी राशि पर क्या प्रभाव देंगे, और आज बताने जा रही हूं कि गुरु ग्रह वापस से उनकी वक्री दृष्टि समाप्त होगी तो अब मार्गी होकर के आपकी राशि में क्या प्रभाव देंगे। गुरु ही वो ग्रह हैं जो हमें अपने जीवन में धर्म का बोध कराते हैं, ज्ञान का बोध कराते हैं, सुख साधन, ऐश्वर्य, धन संपत्ति, नाम सम्मान, सब कुछ जो भी अच्छा है वो जुपिटर यानी गुरु देते हैं। जब वक्री हो गए तो बहुत से लोगों की मानहानि हुई, जब वक्री हो गए तो बहुत से लोगों की संपत्तियां चली गईं। अब जब मार्गी हुए हैं तो आपकी राशि में क्या देंगे, आज वो ही जानेंगे। गुरु जो है 4 सितंबर को वक्री हुए थे और 31 दिसंबर रविवार के दिन सुबह के आठ बज के नौ मिनट को ये मार्गी हो जाएंगे। गुरु अच्छे हों, जीवन में एक अच्छा सदगुरु हमें प्राप्त होता है जो हमारा मार्गदर्शन करता है। तो चलिए शुरू करते हैं गुरु ग्रह का मार्गी राशिफल। Let's get started. ये जो राशिफल है आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। अगर आपको अपनी जन्म कुंडली अनुसार अपनी चंद्र राशि पता नहीं है तो नाम राशि से भी आप इस राशिफल को देख सकते हैं। ये जो राशिफल है, जो भी मुझे भगवान के द्वारा इंट्यूशन प्राप्त होती है, आभास होता है, वो मैं उसके माध्यम से आपको बताने वाली हूँ। और मुझे पूरा विश्वास है कि कोई ना कोई मैसेज इस राशिफल में आपके लिए जरूर होगा जो आपको आपके आने वाले वक्त के लिए गाइडेंस देगा। आप सभी भक्तों के ग्रहों को शांत करने के लिए हम 31 दिसंबर को एक नवग्रह शांति महायज्ञ का आयोजन कर रहे हैं।
जो लोग भी दिल्ली में हैं, उसके आसपास हैं या दिल्ली आ सकते हैं तो आकर के स्वयं अपने नाम से, अपने हाथों से आप आहुति उस यज्ञ में प्रदान करें। जो नहीं आ सकते हैं तो वो अपना नाम और गोत्र, अपने परिवार के मुखिया का नाम लिख करके हमारा जो व्हाट्सएप नंबर आ रहा है उस पर भेजें। यज्ञ होगा, यज्ञ के बाद भंडारा होगा और भंडारे के बाद नवग्रह शांति की कथा की जाएगी। उसके मुख्य यजमान बनना चाहें या आयोजन में आप सहयोग देना चाहें तो बिल्कुल आप दे सकते हैं, वरना हमारी तरफ से इसमें कोई भी शुल्क नहीं लिया जाता है। ये सातवां महायज्ञ हम करने जा रहे हैं और बहुत से लोग इसमें अपने नाम से आहुति दे करके जो घर बैठे हैं या स्वयं सम्मिलित होते हैं, अपने ग्रहों की शांति कर रहे हैं। पहली बार पूरे विश्व में नवग्रह शांति की कथा पढ़ी जाएगी। मैं स्वयं उस कथा को करूंगी। कहते हैं जो लोग भी नौग्रह देवताओं की कथा को श्रवण करता है उनके सभी दोष समाप्त होते हैं। जन्म कुंडली में कितने भी विकट ग्रह बैठे हों, बुरे से बुरे हों, नीच से नीच हों, सभी शुभ में परिवर्तित हो जाते हैं। तो इस कथा को स्वयं आकर के जरूर सुने, इसके मुख्य यजमान बने। नहीं आ सकते हैं तो यूट्यूब के माध्यम से इसे जरूर सुनिएगा। मिथुन राशि वालों, गुरु ग्रह आपके लिए जो वक्री चल रहे थे और अब 31 दिसंबर के बाद जो मार्गी हो जाएंगे, तो सबसे पहले तो आपके धन के रास्ते खोलेंगे। आप किसी चीज के लिए तैयारी करते हुए दिखाई दे रहे हैं, आपकी भगवान परीक्षा ले रहे थे इस समय में और धन कहीं ब्लॉक कर दिया गया था आपके लिए, तो वो धन के रास्ते मुझे खुलते हुए दिखाई दे रहे हैं बृहस्पति के आशीर्वाद से। तो इस समय में जब जब बृहस्पति आपके मेष राशि में मार्गी बने रहेंगे तो आपको धन में लाभ जरूर करेंगे और आप अपनी फैमिली पर इस समय में काफी अच्छा स्पेंड कर पाएंगे, कुछ अच्छी सेविंग्स कर पाएंगे। तो मोटा मोटा ये फाइनेंशियली अगर बात करें तो ये परिवर्तन जो हो रहा है ये आपके लिए अच्छा है। जहां आपको प्रॉब्लम हो रही थी या किसी चीज की जो आप तैयारी कर रहे थे वो तैयारी आपकी पूरी नहीं हो पा रही थी, या आपको लग रहा था कि भगवान इतने समय से मेरी परीक्षा ले रहे हैं तो इसका फल कब मिलेगा, तो वो अब समय आ गया कि आपका फल आपको जरूर मिलेगा। एक और छोटी सी परीक्षा रह गई है, वो थोड़ी सी परीक्षा और अभी आपको देनी है, उसके बाद देखो कैसे आपको फल मिलना शुरू हो जाता है। अगर आप किसी ऐसे बिजनेस में हैं जहां कंपटीशन बहुत ज़्यादा है और आप उस कंपटीशन से परेशान हो रहे हैं, तो आपको कोई ऐसा नया आइडिया सूझेगा जिसकी वजह से आप सारा कंपटीशन ख़त्म कर दोगे। कुछ नया ऐसा इनोवेटिव आइडिया, कोई नई ऐसी बात, कोई नया ऐसा प्रचार, कोई ऐसा मार्केटिंग या ऐसा कोई आपको कस्टमर मिलेगा या ऐसा कोई डील मिलेगा जिससे कंपटीशन बिल्कुल आप ख़त्म कर दोगे, आपके कॉम्पिटिटर्स आपको देखते रह जाएंगे। तो वो आपके लिए बहुत अच्छा है जितने भी बिजनेसमैन हैं और अगर कंपटीशन से परेशान हैं। अगर बात करें बृहस्पति के आशीर्वाद की तो ये आपको दोनों जगह मिल रहा है, आपके पर्सनल लाइफ में भी, आपके वर्क लाइफ में भी, दोनों ही जगह आपको मिल रहा है और वहां आपको लाभ हो रहा है। आपके भी जीवन में ऐसा दिख रहा है कि आपका कद जरूर बढ़ेगा, आपका स्टेटस जो है इस समय में गुरु ग्रह के खुलते ही आपको स्टेटस आपका बेटर होगा, वो मुझे दिखाई दे रहा है। कुछ लोगों को कुछ अवार्ड मिलते हुए या कोई सम्मान मिलते हुए, कुछ लोगों को तो मैं शॉल मिलते हुए देख रही हूँ कि कोई शॉल वगैरह से आपका सम्मान किया जा रहा है, तो वो भी आपके लिए संभव है। अगर आप पशु पालन से संबंध रखते हैं किसी भी प्रकार से, तो वहाँ भी लाभ की प्राप्ति आपको ज़रूर होगी। अब जो काम है आपके करियर में आप काफ़ी फास्ट हो जाओगे, करियर को लेकर के काफ़ी अग्रेसिव हो जाओगे, करियर में आप काफ़ी आगे बढ़ना चाहोगे और बढ़ भी पाओगे। तो अब वो तेज़ी जो सक्सेस की तेज़ी होनी चाहिए, काम की तेज़ी होनी चाहिए, वो तेज़ी आपकी आती दिखाई दे रही है और उसके रिजल्ट भी आते हुए दिखाई दे रहे हैं कि आप काम भी करेंगे रिजल्ट भी आएगा, फिर काम करेंगे फिर रिजल्ट आएगा, तो वो करियर वाइज ये बहुत अच्छी चीज़ है।
gurumaa को प्रणाम। मैं चार हफ्ते पहले यहाँ आया था। मेरी कुछ समस्याएं थी जिससे मैं और मेरा परिवार बहुत परेशान था। सबसे ज़्यादा समस्या मेरे बेटे के बारे में थी, उसके कैरियर की थी और उसकी शादी की थी। जब मैं यहाँ पे आया, माँ में जो नारियल और चुन्नी दी थी माँ ने, तो पहले दिन से ही ऐसा शांति और उसका काम में भी बरकत और जो उसकी प्रॉब्लम थी उसमें बहुत आराम होता चला गया। उसके बाद मैंने अपने छोटे बेटे के लिए भी gurumaa को बताया, तो उन्होंने भी नारियल और एक सवा मीटर कपड़ा मंगवाया, तो उसमें भी मुझे चेंज होता हुआ दिखाई दिया। मेरे बेटे में भी उसको अच्छा फील हुआ। तो मुझे नहीं पता वो सवा मीटर लाल कपड़े में और नारियल में क्या माँ शक्ति देती है कि काम जैसे ही उसको पीते हैं, खाते हैं, जो माँ कहती है वो करते हैं। और उसके मेरा तो काम हो गया। मैं gurumaa को हमेशा साधुवाद, उसके चरणों में स्पर्श रहेगा मेरा कि माँ जैसा मेरा काम हुआ वैसा सबका काम हो। जय माता दी।
कुछ लोगों को मुझे थोड़ी लंग्स में प्रॉब्लम ज़रूर दिख रही है, तो वहाँ अगर किसी भी प्रकार से आपको लगता है कि कफ जो है या खांसी जो है बहुत लंबे समय तक चल रही है और हम मतलब उस ठीक ही नहीं हो रही है, सब तरह का उपचार कर लिया, घरेलू उपचार कर लिया, एलोपैथी का उपचार कर लिया, तो आप उसे लाइटली ना लें, आप डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें, अपना एक्सरे वगैरह ज़रूर कराएं। थोड़ा सा लंग्स में मुझे प्रॉब्लम दिखाई दे रही है। कुछ लोगों को अगर अस्थमा है तो ब्रीदिंग रिलेटेड प्रॉब्लम दिखाई दे रही है, तो वहाँ आपको थोड़ा सा ख्याल रखने की ज़रूरत है। कुछ लोगों को थोड़ा सा हियरिंग में प्रॉब्लम भी मैं सुन रही हूँ, कुछ हियरिंग में प्रॉब्लम आपको हो सकती है, वहाँ भी आपको थोड़ी केयर करनी है। इस समय में आपका थोड़ा वज़न बढ़ता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। जैसे जैसे आपको थोड़ी सी सक्सेस मिलेगी या थोड़ी लाइफ आपके लिए थोड़ी सी आसान हो जाएगी, तो जनवरी के बाद थोड़े लोग वज़न बढ़ाते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। एक तो आपकी डाइट बढ़ जाएगी और उसके बाद आपका वज़न बढ़ जाएगा, तो वो थोड़ा ख्याल रखना, एक्सरसाइज वगैरह करते रहना, नहीं तो अगर आलस आपको घेर लेगा तो वज़न आपका फिर से बढ़ जाएगा। आप अपने करियर में ग्रोथ पाते हुए और बहुत सारे लोगों को के बीच में चमकते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर आपकी कंपनी में ऐसा है कि आपको देखा जा रहा है और बाकी लोगों को कंपेयर किया जा रहा है, तो आप उनमें से बिल्कुल शाइन होकर के बाहर निकलेंगे। किसी भी चीज़ के लिए अगर आपको कंसीडर किया जा रहा है या स्कूल में भी अगर आपको कंसीडर किया जा रहा है तो आप उसमें निकल करके आएंगे, आप उसमें बेस्ट दिखेंगे, तो वो दिखाई दे रहा है। कुछ लोग जो हैं अपने ऊपर काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं, उनकी स्किन जो है वो बेटर होती दिखाई दे रही है, तो ये अच्छी चीज़ है। कहीं ना कहीं ग्लो जो है वो आपकी स्किन का लौट के आएगा। जो बृहस्पति के वक्री होने की वजह से कहीं ना कहीं ग्लो काफ़ी लेडीज़ का चला गया था, वो ग्लो आपके पास लौट करके आएगा और काफ़ी यंग और यूथफुल आप फिर से दिखने लगेंगे। कुछ लोग मुझे कुछ राइटिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं और कुछ अच्छा समय अपने साथ बिताते हुए दिखाई दे रहे हैं कि जहां आप काफ़ी समय से बहुत ज़्यादा बस कंफ्यूज थे, चले जा रहे थे और चीज़ें क्योंकि आपके हिसाब से नहीं हो रही थी तो आप चीज़ों को समझ नहीं पा रहे थे, इरिटेट सा महसूस कर रहे थे, तो वो चीज़ ना हो करके आप मुझे ऐसा दिखाई दे रहे कोई समय अपने लिए निकालोगे और अकेले में अपने साथ आप अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे, अपने साथ अच्छा महसूस करेंगे, थोड़ा पीस ऑफ माइंड बढ़ेगा आपका इस समय में, वो दिखाई दे रहा है। अगर बच्चों के लिए आप ट्राई कर रहे हैं तो जनवरी के बाद उसके लिए एक अच्छा समय है, आपको गर्ल चाइल्ड से आप ब्लेस ज़रूर हो सकते हैं। किसी भी प्रकार की समस्या अगर आपके जीवन में चल रही है, बिल्कुल निराश ना हो, परेशान ना हो, आपकी gurumaa सदैव आपके साथ हैं। हम निशुल्क जन्म कुंडली परामर्श देते हैं, हर गुरुवार को सिद्ध दरबार लगाया जाता है, तो वहां आकर के आप निशुल्क अपनी जन्म कुंडली मुझे दिखा सकते हैं, या अगर जन्म कुंडली नहीं है तो चेहरा देख करके भी हम उपाय करते हैं, फेस रीडिंग से जन्म कुंडली बनाते हैं। और अगर आपको केवल कोई समस्या है तो उसके लिए जो भी मैंने इतने सालों में सिद्धि प्राप्त की है उसके द्वारा आपको नारियल मंत्र सिद्ध करके देती हूँ। उसके प्रयोग से भगवान की ऐसी कृपा है, दरबार की ऐसी महिमा है कि जो भी आता है ग्यारह बार में उसकी इच्छाएं जरूर पूरी होती हैं। तो एक नारियल सवा मीटर लाल कपड़े में बांध करके लाएं और भगवान शनिदेव की कृपा अपने साथ ले जाएं। आप सभी को आशीर्वाद देते हैं, आपके लिए समय बहुत सुखद हो, बहुत आनंददायक हो, ऐसी मैं प्रार्थना करती हूँ। जय शनिदेव, जय श्री कृष्ण।